नमस्कार सभी को। जैसे कि आप सबको पता होगा कि लास्ट ईयर Tata Motors ने अपनी एक coupe style electric SUV concept Curvv को रिवील Kiya था। उस टाइम कहा था कि ये electric format के अंदर लॉन्च होने वाली है, लेकिन 2023 के auto expo में फिर से Tata Motors इसके कॉन्सेप्ट को रिवील Kiya और इस बार कहा कि ये इलेक्ट्रिक के साथ साथ पेट्रोल और डीजल इंजन ऑप्शन के साथ भी इंडिया के अंदर लॉन्च की जाएगी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके फीचर्स और रेंज के बारे में और साथ ही इसके कुछ रेंडर डिजाइन भी आपको दिखाने वाले कि अगर इसका लुक भाई कैसा हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक वर्जन के अंदर और पेट्रोल इंजन के साथ इसका लुक कैसा हो सकता है। साथ ही इसके रेंडर डिजाइन के साथ इसके प्राइस एंड फीचर्स के बारे में भी बात करेंगे। यहाँ पर बात करें इसके इंजन ऑप्शन के, तो यहाँ पर इसका लुक कुछ इस प्रकार का हो सकता है जिसमें आप इसका रेंडर डिजाइन देख सकते हैं। बाकी इलेक्ट्रिक के अंदर इसकी जो फ्रंट ग्रिल होगी वो भाई आगे से क्लोज होने वाली है। तो इस फोटोज का जो क्रेडिट है भाई रेसलैंड डॉट कॉम और प्रत्यूष भाई को जाता है, जिन्होंने ये फोटो रेंडर किया है। अब बात करें इस गाड़ी के डिजाइन के लिए, ओनली फॉर रेंडर डिजाइन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। रियलिटी के अंदर इसका जो लुक है वो काफ़ी हद तक थोड़ा बहुत चेंज होगा, लेकिन 50% या ना 70% तक इस प्रकार का हो सकता है लुक, जो कि यहाँ पर रेंडर फोटोज के अंदर आप देख सकते हैं। इलेक्ट्रिक के अंदर इसकी जो फ्रंट ग्रिल है, जैसा कि बताया कि बंद रहने वाली है, और इसके अंदर आपको फ्रंट में कनेक्टेड एलईडी डीआरएल के साथ ही एलईडी हेडलैम्प के साथ पीछे आपको कनेक्टेड एलईडी टेल लैम्प्स का भी फीचर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा गाड़ी की रेंज की बात करें इलेक्ट्रिक वर्जन की, तो अगर इसे इलेक्ट्रिक वर्जन के अंदर लॉन्च Kiya जाएगा, इसकी जो रेंज क्लेम की जाएगी, जब इसके कॉन्सेप्ट को रिवील Kiya Tata Motors ने कहा था कि 500 से 550 किलोमीटर तक की मैक्सिमम रेंज क्लेम की जा सकती है, क्योंकि इससे भाई एडवांस टेक्नोलॉजी जो है वो इंडिया के पास हाल फिलहाल नहीं है। अगर आती है अगर टेक्नोलॉजी इससे ज़्यादा की, तो भाई इसके अंदर आपको उससे भी ज़्यादा जो है वो रेंज देखने को मिल जाएगी, क्योंकि एक बजट सेगमेंट की एसयूवी रहने वाली है। इस हिसाब से इसके अंदर भाई इतनी जो रेंज है वो मिलेगी। अगर और ज़्यादा प्रीमियम एसयूवी या बड़ी एसयूवी हो तो उनके अंदर आपको थोड़ी ज़्यादा मतलब बैटरी बड़ा पैकेज देखने के साथ साथ आपको ज़्यादा रेंज भी मिल जाती है, क्योंकि उनकी प्राइस भी भाई काफ़ी हाई चली जाती है, पचास लाख साठ लाख रुपए। अब बात करें इस गाड़ी के इंजन ऑप्शन के बारे में, तो अगर ये इंजन ऑप्शन के साथ इंडिया के अंदर लॉन्च की जाती है, इसके अंदर आपको 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। और डीजल इंजन की बात करें, इसके अंदर आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन देखने को मिल जाएगा, जो कि टाटा की जो नेक्सॉन आती है उसके अंदर मिलने वाले वही इंजन ऑप्शन आपको इस गाड़ी के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे। और इंडिया के अंदर लॉन्च होने के बाद इसका जो कंपटीशन है भाई किया सेल्टोस और हुंडई क्रेटा से रहने वाला है, यानी कि एक कॉम्पैक्ट सेगमेंट की एसयूवी और कूपे स्टाइल एसयूवी रहने वाली है। इसके अलावा भाई महिंद्रा भी कूपे स्टाइल एसयूवी लॉन्च करने वाला है इलेक्ट्रिक और पेट्रोल इंजन के साथ साथ। और देख सकते हैं भाई काफ़ी सारे जो मैन्युफैक्चर है, मारुति सुजुकी भी एक कूपे स्टाइल एसयूवी पर काम कर रही है। देखते हैं अब कौन सी गाड़ी भाई कब लॉन्च होती है। अगर कर्व की बात करें तो भाई Tata Motors का कहना है कि ये जो गाड़ी है वो नेक्स्ट यानी कि 2024 के फेस्टिव सीजन तक इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च कर दी जाएगी। इसके अलावा Tata Motors के पास और भी कई सारे प्रोडक्ट है, टाटा हैरियर का और सफारी का भी फेसलिफ्ट लॉन्च होने वाला है, और टाटा की जो नेक्सॉन आती है उसका भी एक न्यू जनरेशन मतलब या फिर फेसलिफ्ट कह सकते हैं वो भी लॉन्च होने वाला है।